हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। तो समर स्टार्ट हो चुके हैं और ऐसी गर्मी में सभी लोग Homemade ice cream खाना तो ज़रूर चाहेंगे। Homemade है लेकिन बिल्कुल मार्केट जैसी, एकदम बाज़ार में जैसी मिलती है उसी तरह की आज हम लोग vanilla ice cream बनाने वाले हैं। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है गाइस, आप लोग ज़रूर इसे ट्राई करके देखिए, आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे, पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर गैस पर एक पैन चढ़ा दिया है, उसमें हमने डाल दिया है गाइस एक कप के करीब दूध, यानी कि 240 एम एल दूध मैंने लिया है। उसमें से 3 से 4 टेबलस्पून दूध मैंने साइड में निकाल कर रख दिया है और इसमें हम लोग डाल देंगे 4 से 5 टेबलस्पून चीनी या शुगर। आप चाहे तो पाउडर शुगर भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, वो जल्दी से मेल्ट हो जाती है। और इसे हम लोग 3 से 4 मिनट तक के लिए अच्छी तरह से इस तरह से मिला लेंगे ताकि गर्म दूध में हमारी जो चीनी है वो अच्छी तरह से मिल जाए। आपको जो दूध लेना है गाइस वो भैंस का लेना है, buffalo milk, full fat milk लेना है। गाय के दूध में फ़ैट कंटेंट कम होता है, इसीलिए आपको बफेलो मिल्क या जो भैंस का दूध है वो लेना है। आप चाहे तो यहाँ पर जो पैकेट वाला दूध होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको कोई भी दूध यूज़ करने से पहले उसकी मलाई नहीं निकालनी है। और जो दूध हमने थोड़ा सा साइड में रखा था ना गाइस, उसमें हमने 2 टेबलस्पून मिल्क पाउडर और 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर या कॉर्नस्टार्च डाल दिया है। उसे हम लोग अच्छी तरह से इस ठंडे दूध में मिला लेंगे। देखिए इस कप में मेरे हाथ में ठंडा वाला दूध है, उसमें मैंने मिल्क पाउडर और कॉर्नफ्लावर अच्छी तरह से मिला दिया है। इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। अब हमारा जो पैन में दूध है वो भी हल्का सा गर्म हो चुका है, बहुत ज़्यादा उबाल इसे नहीं आने देना है। और हल्का सा गर्म होने के बाद हम लोग जो कॉर्नफ्लावर और मिल्क पाउडर वाला दूध है वो इसमें इस तरह से धीरे-धीरे करते मिलाते जाएंगे। और विस्कर से आपको नीचे इस तरह से इसे अच्छी तरह से मिलाते रहना है, क्योंकि कॉर्नफ्लावर के मिल्क से हमारा जो दूध है उसमें गांठें वगैरह पड़ सकती है। तो आपको इसे लगातार इस तरह से चलाते रहना है। देख सकते हैं पूरा मिश्रण हमने इस दूध में मिला दिया है। अब धीरे-धीरे करके ये जो मिश्रण है, दूध है, वो हल्का सा थिक या गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं इस तरह से। तो ये थोड़ा सा थिक होने लगता है, जैसे कंडेंस मिल्क वगैरह की कंसिस्टेंसी होती है उस तरह से। देखिए इस तरह से स्पैचुला के ऊपर आप लोग चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको 2 मिनट के बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर देना है। इस प्रोसेस में आपको 5 से 6 मिनट लग सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको इसे नहीं पकाना है। देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, इससे ज़्यादा ये गाढ़ा नहीं होना चाहिए। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। अब हम लोग इसे एक अलग से बाउल में निकाल कर पूरी तरह से ठंडा होने देंगे।
और हाँ, इस मिश्रण को ठंडा होने के लिए आपको फ्रिज में नहीं रखना है, बाहर ही आप लोग रूम टेम्परेचर पे इसे अच्छी तरह से ठंडा होने दीजिए। तो मैंने इस तरह से इसे निकाल लिया है। अब पूरी तरह से हम लोग इसे बाहर ही ठंडा होने देंगे और बाद में इसे यूज़ करेंगे। जब तक हमारा दूध का मिश्रण ठंडा हो जाता है तब तक हम लोग बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल में दो कप के करीब व्हिपिंग क्रीम ले ली है। जी हाँ, व्हिपिंग क्रीम वही जो आप लोग केक डेकोरेशन में यूज़ करते हैं। सन विप की व्हिपिंग क्रीम आज मैंने यहाँ पर ले ली है दो कप। दूध अगर आप एक कप लेते हैं तो आपको व्हिपिंग क्रीम लेनी है दो कप। और इसे हम लोग अच्छी तरह से इलेक्ट्रिक बीटर से पाँच से सात मिनट तक बीट कर लेंगे। जैसे हम लोग केक डेकोरेशन के लिए Whipped क्रीम बनाते हैं, सेम उसी तरह से आपको स्टिप पिक्स वाली Whipped क्रीम तैयार करनी है। और इसके बाद हमने जो दूध और कॉर्नफ्लावर मिल्क पाउडर का जो मिश्रण साइड में रखा था ना, वो हम लोग इसमें इस तरह से छान के मिला लेंगे। लेकिन हाँ, ये जो मिश्रण है ये पूरी तरह से ठंडा होना चाहिए। हल्का सा ये थिक हो जाता है ठंडा होने के बाद, लेकिन आपको इसे छान कर ही डालना है। छान कर अगर डालेंगे तो आपकी icecream एकदम मार्केट जैसी स्मूथ और क्रीमी बनती है। देखिए इस तरह से सारा जो मिश्रण है हमने छान कर इसमें डाल दिया है। हल्के हाथ से मिला लेंगे और फिर से हम इसे मिलाने के लिए, मिक्स करने के लिए बीटर तीन से चार मिनट के लिए इस तरह से चला लेंगे। और इसके बाद मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून के करीब vanilla एसेंस भी इसमें डाल दिया है, क्योंकि आज हम लोग बना रहे हैं vanilla ice cream, तो vanilla एसेंस इसमें डालना ज़रूरी है। अगर आप चाहे तो थोड़े से चोको चिप्स वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं। अगर आपको पसंद है तो मैं आज प्लेन vanilla ice cream बना रही हूँ, तो मैंने इसमें कोई भी चोको चिप्स वगैरह ऐड नहीं किए हैं। चाहे तो आप इसमें कलर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। देखिए गाइस, सात से आठ मिनट इसे पूरी तरह से बीट करने के बाद हमारा जो icecream का बेस है वो बिल्कुल तैयार है। इस तरह से ये दिखता है। अब हम लोग क्या करेंगे, जो भी घर में कोई प्लास्टिक का एयर टाइट कंटेनर है उसमें इसे डाल देंगे। आज मैंने यहाँ पर ये icecream का ही पुराना डब्बा ले लिया है। ये पूरा एयर टाइट होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए, तभी icecream अच्छी तरह से सेट हो जाती है। इसमें कोई भी आइस क्रिस्टल्स वगैरह नहीं जमते हैं। कई बार लोगों का यही प्रॉब्लम होता है कि हमारी जो icecream है उसमें बर्फ़ जमा हुई है, तो एयर टाइट कंटेनर लेने से और उसके बाद इस icecream के ऊपर इस तरह से आपको कोई भी क्लीन रैप या कोई भी प्लास्टिक की कवर शीट इस तरह से लगानी है icecream को टच करते हुए। इससे क्या होगा, आपकी जो icecream बनेगी बिल्कुल आइस क्रिस्टल्स वगैरह उसके ऊपर, बर्फ़ वगैरह उसके ऊपर नहीं जमेगी। तो ये चीज़ें ध्यान में रखेंगे तो एकदम मार्केट जैसी icecream तैयार होगी। तो पूरे बारह घंटे के लिए आपको इसे फ्रीजर में छोड़ देना है, जहाँ पर आप लोग बर्फ़ जमाते हैं। तो पूरे बारह घंटे हो चुके हैं, मैंने रात में icecream बनाने के लिए छोड़ दी थी। नेक्स्ट मॉर्निंग हो चुकी है। अब हम लोग icecream सेट हुई है कि नहीं इसे चेक करेंगे। और हाँ गाइज़, आपका जो रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर होता है उसे आपको एकदम कूलेस्ट मोड पर छोड़ देना है, उससे आपकी icecream अच्छी तरह से सेट हो जाती है। तो देखिए मैंने ये जो डब्बा है उसे खोल लिया है, आप लोग देख सकते हैं गाइस, एकदम परफेक्ट मार्केट जैसी vanilla ice cream घर पर ही तैयार है और बस कुछ ही चीज़ों से हमने इसे बनाया है। मैं आपको इसे निकाल कर भी, स्कूप करके भी दिखाती हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर और जितनी ये icecream दिखने में स्मूथ और क्रीमी लग रही है ना, उतनी ही ये खाने में टेस्टी बनती है। तो एक बार ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करके देखिए। और हाँ, आप लोग और भी कोई आइसक्रीम्स के फ्लेवर वगैरह देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने बहुत सारी icecream की जो लिस्ट है वो दे दी है, अगर आप वो भी आइसक्रीम्स देखना चाहते हैं तो ज़रूर वहाँ पर जाकर चेक कर लीजिए। तो icecream मैंने इस बाउल में निकाल ली है, देख सकते हैं इसका टेक्सचर वगैरह सारा आप लोग एकदम जैसे मार्केट में मिलती है उसी तरह की icecream घर पर ही बनकर तैयार है। तो ज़रूर एक बार ये रेसिपी ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी और अच्छी लगी है। हमेशा की तरह रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसी तरह के बहुत सारे वीडियोस, अलग-अलग रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए गाइज़, मिलते हैं इसी तरह की एक नई सी वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.